हेलो दोस्तों, welcome back to again maths. दोस्तों आज का जो टॉपिक मैं लेकर आया हूँ वो वेन डायग्राम लेकर आया हूँ मैं, और ये टॉपिक मैथमेटिक्स से कनेक्टेड है। बीपीएससी एग्जाम में अक्सर देखा जा रहा है कि 10 मार्क्स का जो क्वेश्चन है या 10 क्वेश्चन लगभग बीपीएससी एग्जाम में मैथमेटिक्स से पूछे जा रहे हैं और ये हर साल हो रहा है। तो आज का जो टॉपिक है वो वेन डायग्राम बेस्ड है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि बीपीएससी एग्जाम में इस टॉपिक से हर साल क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो अगर हर साल क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया। तो आज का जो टॉपिक हम लोग जो कवर कर रहे हैं बहुत ही सरल, बहुत ही आसान भाषा में कवर करेंगे। वेन डायग्राम को समझेंगे, बहुत ही बेसिक से समझेंगे। जो बीपीएससी एग्जाम में मैथमेटिक्स से क्वेश्चन को छोड़ देते हैं तो ये टॉपिक उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये वीडियो काफ़ी उनके लिए इंपॉर्टेंट है। वो इस वीडियो के जरिए इस टॉपिक को समझ कर बीपीएससी एग्जाम में आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। बाकी जिनका मैथमेटिक्स स्ट्रॉन्ग है, जो मैथमेटिक्स को लगातार पढ़ते हुए आ रहे हैं, तो फिर इनके लिए ये टॉपिक बहुत ईजी, बहुत ही सरल है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा नहीं। लेकिन जो मैथमेटिक्स के 10 क्वेश्चन होता है उसमें से छोड़ के चले आते हैं, उसमें से ये एक जो क्वेश्चन है वेन डायग्राम का, जो बीपीएससी हमेशा पूछा जा रहा है और इसी एग्जाम के पैटर्न पे ही ये क्वेश्चन को या इस वीडियो को बना रहा हूँ, इसलिए इस वीडियो को लास्ट एंड तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही सरल, बहुत ही आसान टॉपिक है, बहुत ही बेसिक टॉपिक है और बहुत ही हम लोग साधारण रूप से इसको समझेंगे। इसमें कोई बहुत ज़्यादा एडवांस्ड कोई फॉर्मूला नहीं यूज़ करेंगे। हम लोग वेन डायग्राम के ज़रिए इस टॉपिक में सिर्फ कैलकुलेशन जो होगा, एडिशन सब्सट्रैक्शन कैलकुलेशन होगा, वही हम लोग यूज़ सब यूज़ करेंगे जो साधारणतः सब जानते हैं। तो चलिए दोस्तों फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को, वेन डायग्राम। जैसा कि हर वीडियो की तरह सबसे पहले हम लोग इस वीडियो में थ्योरी पार्ट को कवर करेंगे और थ्योरी पार्ट में मैथमेटिक्स को कैसे सॉल्व करना है, इस वेन डायग्राम को कैसे सॉल्व करना है, उसको हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे। उसके बाद से प्रीवियस ईयर्स में जितने भी सारे क्वेश्चन आए हैं इस टॉपिक से रिलेटेड वो हम लोग कवर करेंगे। तो फिर चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। हम लोग सिक्सटी सिक्स बीपीएससी में ये क्वेश्चन पूछा है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, आसानी से बनेगा। उसके बाद से सिक्सटी फिफ्थ में पैंसठवीं बीपीएससी में ये क्वेश्चन पूछा है, चौंसठवीं में ये क्वेश्चन पूछा है। इससे लगातार क्वेश्चन पूछ रहा है बीपीएससी के पैटर्न पे। देखिए हम लोग इस टॉपिक को स्टेप वाइज समझेंगे, बेसिक स्टेप से लेकर चलेंगे हम लोग इस टॉपिक। पहले वेन डायग्राम देख लेते हैं, वेन डायग्राम को कैसे ड्रॉ किया जाता है वो हम लोग एक बार समझ लेते हैं स्टेटमेंट के जरिए। तो अगर ये स्टेटमेंट दिया हुआ है गणित में पास करने वालों की संख्या सेवेंटी परसेंट है, सत्तर प्रतिशत है। इस स्टेटमेंट का वेन डायग्राम कैसे हम लोग कैलकुलेट बनाएंगे वो हम लोग कर लेते हैं। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एक सर्किल ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। अब गणित नाम जहाँ पर भी देना दीजिए, इसको कोई भी शॉर्ट फॉर्म में एम बी लिख सकता है, मैथमेटिक्स, या कहीं पर भी लिख सकता है, इसमें कोई ऐसा बड़ा फंडा नहीं है। इंडिकेशन के लिए कहीं पर भी यूज़ किया जा सकता है, रिप्रेजेंट के लिए। उसके अंदर हमने क्या लिख दिया, सेवेंटी परसेंट, ठीक है। तो ये हमने वेन डायग्राम बना लिया, इसी को वेन डायग्राम कहेंगे। इसी जो ये जो डायग्राम ड्रॉ किया इसी को वेन डायग्राम कहेंगे। इस स्टेटमेंट का ये वेन डायग्राम होगा। क्या होगा कि एक सर्किल ड्रॉ कर लेंगे और इस सर्किल को हमने क्या दे दिया, मैथ्स नाम दे दिया, एम दे दिया शॉर्ट फॉर्म, और ये मैथमेटिक्स पास करने वालों की संख्या को हमने क्या कर दिया, सत्तर प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत है, इसको हमने क्या कर दिया, शो कर दिया।
अगर स्टेटमेंट दिया रहा इतिहास में पास करने वालों की संख्या, तो उसको कैसे ड्रॉ करेंगे, एक सर्किल बना लेंगे, यहाँ पे इंडिकेशन के लिए लिख दिया इतिहास और इसके अंदर क्या लिख दिया हमने सिक्सटी परसेंट। एक सर्किल बना लिया, इसको हम लोग एच से डिनोट कर दिया, एच फॉर हिस्ट्री, और उसके बाद सिक्सटी परसेंट में हमने यहाँ पे लिख दिया शो के लिए। सिक्सटी परसेंट यहाँ पर भी लिख सकते हैं, यहाँ पर भी लिख सकते हैं, कहीं पर भी लिख सकते हैं, बस हम लोग को समझने के लिए ये यूज़ करना है। अब स्टेप टू में हम लोग देखते हैं। स्टेप टू में अगर दो स्टेटमेंट दिए हुआ क्या कि गणित में पास करने वालों की संख्या सेवेंटी परसेंट तथा इतिहास में पास करने वालों की संख्या सिक्सटी परसेंट है। अगर ये दो स्टेटमेंट दिया हुआ, इस दोनों स्टेटमेंट के आधार पे हम लोग वेन डायग्राम कैसे ड्रॉ करेंगे तो वो हम लोग देख लेते हैं। एक सर्किल बनाया, उसको नाम दे दिया गणित, उसके बाद सेवेंटी परसेंट लिख दिया, ठीक है, तो ये मैथमेटिक्स का सेवेंटी परसेंट वेन डायग्राम हो गया। उसके बाद एक और सर्किल बनाया, इसको इतिहास नाम दे दिया, इसमें डाल दिया हमने क्या सिक्सटी परसेंट। तो ये क्या बन गया हम लोगों का वेन डायग्राम बन गया। यानी कि एक गणित के लिए हम लोग सर्किल ड्रॉ कर लिया, उसके बाद से एक हिस्ट्री के लिए ड्रॉ कर लिया, इसको हमने दे दिया मैथ्स, गणित का मतलब मैथ्स नाम दे दिया, हिस्ट्री का मतलब एच नाम दे दिया, ठीक है। और उसके बाद से ये सेवेंटी परसेंट हो गया, ठीक, उसके बाद से ये सिक्सटी परसेंट हो गया। इस तरह से हम लोग ड्रॉ करेंगे। और ये सेक्टर क्या कॉमन है, तो यहाँ पर ये जो पोर्शन है ये कॉमन है, तो इस पोर्शन को हम लोग आगे समझेंगे अभी। तो ये दो स्टेटमेंट्स के लिए अगर आएगा, दो स्टेटमेंट के लिए हम लोग कैसे ड्रॉ करेंगे, ये क्लियर हो गया। अब हम लोग स्टेप थ्री पे आते हैं। स्टेप थ्री, स्टेप थ्री में तीन स्टेटमेंट दिया हुआ है। यदि गणित में पास करने वालों की संख्या सेवेंटी परसेंट हो और इतिहास में पास करने वालों की संख्या सिक्सटी परसेंट हो तथा भूगोल में पास करने वालों की संख्या ट्वेंटी परसेंट हो, तो twenty percent, sixty percent, seventy percent किसमें, गणित में, इतिहास में तथा भूगोल में। इसका वेन डायग्राम ड्रॉ करना है तो वो कैसे करेंगे, तो पहले एक सर्किल बना लिया गणित के लिए, उसको उसमें कितना परसेंट है सेवेंटी परसेंट दे दिया। दूसरा डायग्राम बनाया, उसको इतिहास नाम दिया, इसमें सिक्सटी परसेंट दे दिया। तीसरा डायग्राम बनाया, उसको भूगोल नाम दिया और ट्वेंटी परसेंट रिप्रेजेंट के लिए डाल दिया। तो ये जो बन गया हम लोगों के लिए तीन स्टेटमेंट का वेन डायग्राम। तीन स्टेटमेंट का वेन डायग्राम कैसे ड्रॉ करना है, एक बना लिया किसके लिए, मैथमेटिक्स के लिए, एक बना लिया किसके लिए, हिस्ट्री के लिए, और एक बना लिया भूगोल के लिए यानी कि ज्योग्राफी के लिए। अब इसको सेवेंटी परसेंट दे दिया, इसको सिक्सटी परसेंट दे दिया और इसको ट्वेंटी परसेंट दे दिया। तो ये हम लोग का तीन स्टेटमेंट का वेन डायग्राम हो गया। बहुत ईजी है, बहुत ही सरल है, इसमें कोई टफ नहीं है। अब स्टेप फोर हम लोग समझते हैं। बेसिक स्टेप फोर में अगर स्टेटमेंट दिया हुआ यदि गणित में पास करने वालों की संख्या सेवेंटी परसेंट, इतिहास में पास करने वालों की संख्या सिक्सटी परसेंट है तथा गणित एवं इतिहास दोनों में पास करने वालों की संख्या थर्टी परसेंट है। यहाँ पर क्या कर दिया, कंबाइंड कर दिया गणित एवं इतिहास। तो इसका स्टेटमेंट को कैसे हम लोग ड्रॉ करेंगे वेन डायग्राम में देख लेते हैं। तो पहले गणित के लिए एज यूजुअल जैसे हम लोग बनाते हुए रहे हैं सेवेंटी परसेंट, उसके बाद से फिर इतिहास का ड्रॉ किया सिक्सटी परसेंट, ठीक।
अब यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि गणित एवं इतिहास दोनों में पास करने वालों की संख्या, तो ये गणित है, ये गणित हो गया, ये इतिहास और दोनों, तो दोनों का मतलब क्या हुआ, कॉमन। तो इसमें ये जो पोर्शन जो आ रहा है ये पोर्शन कॉमन है। ये पोर्शन क्या कहता है, ये पोर्शन कह रहा है कि पहले यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो पूरा है ये ये मैथमेटिक्स का है, ठीक। इस मैथमेटिक्स में से कुछ स्टूडेंट होंगे, ये जो कुछ स्टूडेंट है ये इतिहास में भी पास करने वाले, ठीक उसी प्रकार से ये इतिहास का वेन डायग्राम है यहाँ से यहाँ तक पूरा। तो इस इतिहास के स्टूडेंट में से कुछ यहाँ पे गणित में मैथमेटिक्स में पास करने वाले भी होंगे, यानी इतिहास के कुछ स्टूडेंट होंगे जो मैथमेटिक्स में भी पास करने वाले होंगे, गणित के भी कुछ स्टूडेंट होंगे जो इतिहास में भी पास करने वाले होंगे, ठीक है। तो गणित के ही स्टूडेंट है, गणित के ही स्टूडेंट हैं जो कि कुछ इतिहास के भी पास करने वाले हैं, और कुछ इतिहास के ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका पेपर गणित भी था, तो गणित में भी कुछ स्टूडेंट जो था वो पास किए हैं। तो यहाँ पे ये कह रहा है, तो ये जो है थर्टी परसेंट हो गया, ये कॉमन टर्म हो गया। तो गणित एवं इतिहास के लिए कॉमन टर्म क्या हो गया, ये वाला पोर्शन, तो थर्टी परसेंट जो है ये हो गया इस स्टेटमेंट का वेन डायग्राम। तो ये क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट, अब स्टेप फाइव में हम लोग पहुंचते हैं। अगर क्वेश्चन दिया हुआ है यदि गणित में पास करने वालों की संख्या सेवेंटी परसेंट है, इतिहास में पास करने वालों की संख्या सिक्सटी परसेंट है तथा गणित एवं इतिहास दोनों में पास करने वालों की संख्या थर्टी परसेंट है, तो केवल गणित पढ़ने वालों की संख्या कितनी होगी। पहला है गणित में पास करने वालों की संख्या कितना, सेवेंटी परसेंट, उसके बाद इतिहास में पास करने वालों की संख्या सिक्सटी परसेंट। एक चीज़ यहाँ पे याद रखना है, जब भी दो वेन डायग्राम बनाएंगे, तीन वेन डायग्राम बनाएंगे, तो ये सारा का सारा वेन डायग्राम एक दूसरे से कॉमन होगा। जैसे यहाँ पे ये कॉमन हो गया, और एक और वेन डायग्राम बनाएंगे तो ये वाला पोर्शन जो है तीनों के लिए कॉमन हो जाएगा। ऐसा नहीं कि इसको अलग बना दें, इसको अलग बना दें, इसको अलग बना दें, नहीं, ऐसा नहीं करना है। सारे वेन डायग्राम को कनेक्ट करना है एक दूसरे से कॉमन टर्म ऐसे करके या ऐसे करके। उसमें से थर्टी परसेंट जो है ये जो ये गणित एवं इतिहास दोनों पास करने वालों की संख्या है। और उसके बाद से अब कह रहा है कि गणित एवं, अब जो कह रहा है कि केवल गणित पढ़ने वालों की संख्या क्या होगी। अब यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है केवल गणित पढ़ने वालों की संख्या क्या होगी। तो यहाँ से ये जो ये है, ये वाला, ये जो है यहाँ से लेके यहाँ तक ये क्या है, केवल गणित है। ये क्या है, केवल गणित पढ़ने वालों की संख्या, ये केवल है। क्योंकि अगर पूरा सर्किल मैथमेटिक्स का गणित का पूरा सर्किल लेंगे, ये वाला पूरा सर्किल लेंगे, तो ये हम लोगों का बन जाएगा क्या कि गणित पास करने वालों की संख्या। लेकिन कहना क्वेश्चन जो कह रहा है कि सिर्फ उस विद्यार्थी या स्टूडेंट के बारे में बताना जो सिर्फ गणित में पास किए हों, तो यहाँ पर इसमें आ जाएंगे तो ये तो हालांकि गणित का भी पोर्शन है, तो ये इतिहास का भी तो पोर्शन है, इसलिए यहाँ से इतिहास को यहाँ से बाहर निकालना। तो इतिहास को बाहर निकालने के लिए तो केवल गणित कितना होगा, तो केवल गणित कितना होगा, सिर्फ इतना सा होगा, ये केवल गणित होगा।
यानी केवल गणित पढ़ने वालों की संख्या इतना सा पार्ट जो होगा, ये वाला पार्ट, ये पार्ट जो है पूरा केवल गणित पढ़ने वालों की संख्या। तो ये वाला पार्ट कैसे निकालेंगे, तो अगर पूरा सर्किल जो है ये मेरा सेवेंटी परसेंट है और इस सेवेंटी परसेंट में से इतना घटा देंगे, थर्टी परसेंट में घटा देंगे तो ये मेरा निकल जाएगा। जैसे अगर ये मेरा पूरा सेवेंटी परसेंट है तो इस पर, इस सेवेंटी परसेंट में से गणित में से ये इतिहास के इतने स्टूडेंट है, अगर इसी इतिहास के स्टूडेंट जो थर्टी परसेंट को घटा दें, सेवेंटी माइनस थर्टी कर दें तो क्या निकल जाएगा मेरा फोर्टी परसेंट जो है केवल गणित पढ़ने वालों की संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पे वही है, तो ये हो गया इतना सा केवल गणित पढ़ने वालों की संख्या। ये तो ये पोर्शन चूँकि हम लोग हटाना पड़ेगा, क्योंकि गणित में इतने स्टूडेंट जो हैं, गणित के इतने स्टूडेंट इतिहास भी लिए हुए हैं जो पास किए हैं। इस क्वेश्चन का ये आंसर हो गया कितना, फोर्टी परसेंट। अब बेसिक स्टेप सिक्स में हम लोग चलते हैं। अब यहाँ पे स्टेटमेंट क्या कह रहा है, यदि गणित में पास करने वालों की संख्या सेवेंटी परसेंट है, इतिहास में पास करने वालों की संख्या सिक्सटी परसेंट है, गणित एवं इतिहास दोनों में पास करने वालों की संख्या थर्टी परसेंट है, केवल इतिहास पढ़ने वालों की संख्या कितनी होगी। अब यहाँ पे पूछ रहा है इतिहास पढ़ने वालों की संख्या, तो सिंपल सा क्या है, गणित पढ़ने वालों की संख्या में निकाल ले मैथमेटिक्स कितना सेवेंटी परसेंट है, उसके बाद इतिहास पढ़ने वालों की संख्या नहीं, इसको एच मान ले, एच फॉर हिस्ट्री, तो ये कितना है सिक्सटी परसेंट है। अब कह रहा है कि दोनों पढ़ते हैं तो दोनों में कॉमन कहाँ है, यहाँ है, तो ये कितना है थर्टी परसेंट है। तो कह रहा है केवल इतिहास पढ़ने वालों की संख्या, तो इतिहास तो यहाँ, तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो पूरा ये जो होगा ये केवल इतिहास होगा, यानी कि पूरे इतिहास में से जो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट उसको छांट दें तो केवल बचेगा इतिहास। तो क्या मतलब हुआ, सिक्सटी माइनस थर्टी अगर कर देते हैं तो आंसर कितना आएगा थर्टी परसेंट। तो ये हम लोगों का हो गया कितना थर्टी परसेंट। इसको गणित में सेवेंटी परसेंट यहाँ डायग्राम बना, उसके बाद से फिर ये इतिहास पढ़ने वाले का सिक्सटी परसेंट हुए, थर्टी परसेंट दोनों में कॉमन हुए, उसके बाद से सिर्फ इतिहास पढ़ने वालों की संख्या क्या हुई, sixty minus thirty, thirty percent हो गया। तो इसका जो फाइनल आंसर क्या हुआ थर्टी परसेंट, केवल इतिहास पढ़ने वालों की जो संख्या होगी। अब हम लोग क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करते हैं जो बीपीएससी एग्जाम में जो क्वेश्चन आया, ठीक है। तो बीपीएससी एग्जाम में कह रहा है कि अस्सी विद्यार्थियों की एक कक्षा है, तो सिक्सटी परसेंट कैरम खेलते हैं, सिक्सटी परसेंट अगर कैरम खेलते हैं तो हम लोग बना लेते हैं, ये रहा सिक्सटी परसेंट हम लोग कैरम खेल रहे हैं, कितना सिक्सटी परसेंट कैरम है, सी फॉर कैरम हो गया। उसके बाद पैंतालीस प्रतिशत शतरंज खेलते हैं, तो अब चूंकि कॉमन बनाना है तो यहाँ हो गया पैंतालीस प्रतिशत जो वो क्या है एस फॉर शतरंज खेलते हैं। दस प्रतिशत विद्यार्थी ना कैरम खेलते हैं और ना शतरंज खेलते हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि दस परसेंट जो विद्यार्थी हैं वो ना ही शतरंज खेलते हैं ना कैरम खेलते हैं, केवल शतरंज खेलने वाले विद्यार्थियों की संख्या है। अब कह रहा है कि कितने सिर्फ शतरंज खेलने वालों की संख्या, तो क्या पोर्शन मांग रहा है, तो ये मांग रहा है, ये पोर्शन।
तो इसको निकालने के लिए क्या करना होगा, हम लोगों को पहले इसको छांटना होगा। तो इसको निकालने के लिए ये जो ये वाला जो कॉमन टर्म ये कैसे निकलेगा, तो हम लोग जानते हैं कि कोई भी जो टर्म होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है। तो यहाँ पर अगर देख रहे हैं कि ये सिक्सटी परसेंट है, ये फोर्टी फाइव परसेंट, दोनों को जोड़ते हैं सिक्सटी और साठ, साठ और पैंतालीस को जोड़ते हैं तो कितना आता है मेरा साठ, और अगर पैंतालीस को जोड़ते हैं तो कितना आता है एक सौ पाँच परसेंट आता है। कितना एक सौ पाँच। लेकिन कोई भी चीज़ होता है हंड्रेड परसेंट होता है, तो हंड्रेड परसेंट तो यहाँ पाँच परसेंट एक्स्ट्रा जा रहा है, तो पाँच परसेंट एक्स्ट्रा क्यों आ रहा हो, कहीं ना कहीं यहाँ पे पाँच परसेंट है जो कि ऐड कर रहा है, इसलिए ये दोनों का जो कॉमन टर्म आ जाएगा तो पाँच परसेंट आ जाएगा। तो केवल शतरंज कह रहा है, ये केवल शतरंज है, ठीक है, तो केवल शतरंज है तो ये पूरा का पूरा टर्म जो है यहाँ से यहाँ तक का जो पूरा का पूरा ये जो है, ये जो सर्किल है, ये पैंतालीस परसेंट है। केवल है तो केवल में इस पाँच परसेंट को भी छांटना होगा, तो पैंतालीस में से मैंने पाँच परसेंट को छांटा, ठीक, लेकिन ये अभी नहीं हुआ, क्यों? चूँकि हंड्रेड परसेंट में से तो मैंने पैंतालीस में से पाँच को छांटा, लेकिन उसमें से जो है दस परसेंट और है, ठीक है, जो कि ना ही कैरम खेलते हैं और ना ही शतरंज खेलते हैं। तो इसका मतलब से जो हंड्रेड परसेंट जो पैंतालीस परसेंट था उस पैंतालीस परसेंट में से दस परसेंट और है जो कि ना ही कैरम ना ही कोई गेम खेलता, कोई कुछ नहीं खेलता। तो उसको हम लोग क्या करेंगे, दस परसेंट छांट लेंगे। अब कितना बचा, पैंतालीस, पाँच गया चालीस, चालीस में से दस गया तीस, तो आंसर से कितना हो गया, थर्टी परसेंट आया। अब यहाँ पे कह रहा है कि संख्या पूछ रहा है, परसेंटेज में तो पूछ नहीं रहा, केवल विद्यार्थियों की संख्या, परसेंटेज में तो थर्टी परसेंट आ गया, ये तो हम लोगों को समझ में आ गया। हंड्रेड परसेंट का मतलब होता है, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हंड्रेड परसेंट का मतलब जो होता है, यहाँ पर अस्सी विद्यार्थी हैं, अस्सी स्टूडेंट की संख्या है, तो थर्टी परसेंट का मतलब कितना होता है, एक परसेंट निकाले यहाँ से तो अस्सी बटे हंड्रेड हो गया, और अगर थर्टी परसेंट निकालना है तो अस्सी बटे हंड्रेड गुना थर्टी निकल गया। तो यहाँ से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो कैंसिल, यहाँ से एक जीरो कैंसिल, यहाँ से एक जीरो कैंसिल, एट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, ट्वेंटी फोर, चौबीस। तो हम लोग का आंसर क्या हो गया, बी हो गया। बहुत ही सिंपल था। अभी और भी क्वेश्चन इसी तरह का देखेंगे आगे, हम लोग कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाए। पैंतालीसवीं बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा कि इसको सॉल्व करते हैं। एक स्कूल में एथलेटिक्स टीमों की एक समूह में इक्कीस बास्केटबॉल टीम में, छब्बीस हॉकी टीम में, उनतीस फुटबॉल टीम में है। अगर चौदह हॉकी और बास्केटबॉल खेलते हैं, बारह फुटबॉल और बास्केटबॉल दोनों खेलते हैं, पंद्रह हॉकी और फुटबॉल दोनों खेलते हैं, और आठ जो है वो तीनों खेलते हैं, तो कितने केवल फुटबॉल खेलते हैं? फिर केवल का यहाँ क्वेश्चन आ गया कि केवल कितने फुटबॉल खेलते हैं। तीन स्टेटमेंट का ये वेन डायग्राम, तो तीन वेन डायग्राम बना लेते हैं हम लोग। सबसे पहले वेन डायग्राम, तो पहले हम लोग बास्केटबॉल के लिए बना लिया। बास्केटबॉल में कितने हैं, इक्कीस हैं। उसके बाद से हॉकी में कितने लोग हैं, छब्बीस हैं। उसके बाद फुटबॉल टीम में कितने हैं, उनतीस हैं, तो उनतीस बना लिया, तीनों डायग्राम हो गया। तो ये तीनों का वेन डायग्राम बन गया, इक्कीस, छब्बीस और उनतीस का।
अब जो बचा चौदह जो खेल रहे हैं वो हॉकी और फुटबॉल दोनों खेलते हैं, तो इसके लिए हम लोग बना लेते हैं। तो ये बास्केटबॉल खेलने वाले की संख्या और ये हॉकी खेलने वालों की संख्या, तो इक्कीस और छब्बीस है, तो चौदह दोनों खेलते हैं, तो चौदह कहाँ आ गया, इस जगह पे चौदह आ गया, दोनों खेलते हैं, इसका वेन डायग्राम बन गया। उसी प्रकार से ये बारह खेलने वालों को भी वेन डायग्राम बनेगा, पंद्रह खेलने वालों को भी वेन डायग्राम बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ज़रूरत अभी नहीं है। अब यहाँ पे एक चीज़ और है कि आठ जो है वो तीनों खेलते हैं, तो ये आठ जो खेलने वाले तीनों हैं यहाँ पे आएंगे, आठ जो है वो तीनों खेलते हैं वो यहाँ पे आएंगे, ठीक है। तो केवल फुटबॉल खेलने वालों की संख्या पूछ रहा है, तो केवल फुटबॉल, तो फुटबॉल कहाँ है, यहाँ पे है, केवल फुटबॉल खेलना है, ठीक है। तो केवल फुटबॉल खेलने वालों की संख्या निकालना, तो केवल फुटबॉल खेलने वालों की संख्या कौन है, यहाँ पे ये ये रहा, यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक जो होंगे वो केवल फुटबॉल खेलने वाले होंगे। चूँकि ये तो पूरा फुटबॉल खेलने वालों की संख्या यहाँ से यहाँ तक समझ में आ रहा है, ठीक। ये जो पूरा गोल जो है ये पूरा पूरा सर्किल फुटबॉल खेलने वाले, लेकिन इस फुटबॉल खेलने वालों की संख्या में इतने लोग भी जो हैं वो भी और कुछ खेलते हैं, बास्केटबॉल और हॉकी खेलते हैं। इतने में से जो लोग हैं ये बास्केटबॉल खेलते हैं और इतने से जो लोग हैं वो हॉकी भी खेलते हैं फुटबॉल के साथ साथ। तो इन सबको भी छांटना होगा, तीनों को छांटना होगा। तो तीनों को छांटने के लिए तीनों का वैल्यू पता होना चाहिए। तो वैल्यू कैसे पता होगा, क्योंकि हम लोगों को निकालना है इसको, इसको निकालने के लिए ये पूरा है, पूरा का वैल्यू जो है उनतीस है, उनतीस में से इसको घटा देंगे, इसको घटा देंगे और इसको घटा देंगे तो हम लोगों का केवल बस फुटबॉल खेलने वालों की संख्या पता चल जाएगी, ठीक है। तो ये हम लोगों को पता है आठ है, ठीक। और इक्कीस और छब्बीस का जो कॉमन है वो कितना है, चौदह, यानी हॉकी और बास्केटबॉल खेलने वालों की संख्या कितना है, चौदह है, ठीक, ये मिल गया। उसके बारह जो है फुटबॉल और बास्केटबॉल दोनों खेलते हैं, तो फुटबॉल और बास्केटबॉल खेलने वालों की संख्या ये बारह है, ठीक है। उसके बाद से पंद्रह जो है वो हॉकी और फुटबॉल खेलते हैं, पंद्रह जो हॉकी और फुटबॉल खेलते हैं तो यहाँ पर आ हॉकी और फुटबॉल ये कॉमन यहाँ पे, और आठ जो वो तीनों खेलते हैं। तो देखिए चौदह कहाँ से कहाँ तक है, चौदह की जो वैल्यू है वो यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, ये चौदह की वैल्यू है, ठीक। और आठ की वैल्यू इतनी सी है जो कि तीनों में कॉमन आ रहा है। चौदह है जो बास्केटबॉल और हॉकी में कॉमन आ रहा है। अब ये बारह की जो वैल्यू वो यहाँ से यहाँ तक है पूरा, बारह के जो ये बारह जो है ये बारह यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद से पंद्रह जो है ये पंद्रह पंद्रह यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा, पंद्रह यहाँ से, ठीक है। तो क्या क्या दिया हुआ है फिर से इसको लिख लेते हैं। ये चौदह है, ठीक, हॉकी और बास्केट, और उसके बाद से ये पंद्रह है, ठीक, और ये बारह है और ये आठ है। तो ये पूरा के पूरे में यानी कि इसमें अगर बारह माइनस आठ करेंगे तो ये वाला पूरा टर्म हम लोगों को मिल जाएगा, कितना, बारह माइनस आठ, ठीक। और अगर पंद्रह माइनस आठ करेंगे तो ये वाला टर्म हम लोगों को मिल जाएगा।
ठीक, और ये तो आठ दिया हुआ है, ये तीनों मिल गया हम लोगों को, ये मिल गया बारह माइनस आठ, ये तो आठ है ही, और ये कितना है पंद्रह माइनस आठ, ये तीनों मिल गया। तो अब कैसे निकलेगा, उनतीस में से बारह माइनस आठ करेंगे तो कितना आएगा चार, तो उनतीस में से चार घटा दिया, इसकी वैल्यू चार आ गई, ठीक है, इसकी वैल्यू तो आठ है ही, इसकी वैल्यू पंद्रह में से आठ घटाएंगे तो कितनी आएगी, सात आएगी, चार हुआ और आठ हुआ, तो उनतीस माइनस चार फिर माइनस कितना आठ और माइनस सात, अब सबको घटाएंगे तो कितना आएगा उनतीस माइनस बारह माइनस सात, ठीक है, तो टोटल आंसर कितना आ जाएगा इसका दस, उनतीस में से बारह सात उन्नीस में से उनतीस माइनस उन्नीस में से घटाएंगे तो आंसर कितना आ जाएगा दस। तो केवल फुटबॉल खेलने वालों की संख्या कितनी हुई, दस हुई। ये इतना समझा रहा हूँ मैं तो समझने में इतना टाइम जा रहा है, लेकिन जब बनाएंगे तो ये तीस सेकंड का खेल है, तीस सेकंड या एक मिनट में आराम से क्वेश्चन बन जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि चौंसठवीं बीपीएससी में आया है, तो क्या आया है, एक परीक्षा में प्रत्येक उम्मीदवार हिंदी अथवा इतिहास दोनों लेते हैं, तो इसका कोई स्टेटमेंट कोई मतलब ही नहीं होगी, हिंदी में इतिहास लेते हैं, ठीक है। छियासठ परसेंट जो है वो हिंदी और उनसठ परसेंट जो है वो इतिहास लेते हैं। तो कुल विद्यार्थियों या उम्मीदवारों की संख्या तीन हज़ार थी। कितने उम्मीदवार ने हिंदी और इतिहास दोनों लिए, यानी हिंदी और इतिहास दोनों लिए, ये कह रहा है। तो हम लोग बना लेते हैं वेन डायग्राम। हिंदी में कितना है, ये एच फॉर हिंदी हो गया, हिंदी में कितना है सिक्सटी सिक्स परसेंट है, ठीक है। उसके बाद इतिहास, इतिहास जो हिस्ट्री हो गया, इसको हिस्ट्री को एच I I S कर लेते हैं, तो इसकी संख्या कितनी है उनसठ परसेंट है, ठीक है। तो कह रहा है कि ये कितना होगा, ये पोर्शन दोनों, तो इस दोनों को निकालने के लिए कोई भी चीज़ जो होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है, ये हमेशा हम लोगों को याद रखना है। तो सिक्सटी सिक्स में और फिफ्टी नाइन जोड़ेंगे तो कितना होगा, अगर सिक्सटी सिक्स और फिफ्टी नाइन को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा पैंसठ साठ एक सौ पच्चीस हो जाएगा, तो टोटल एक सौ पच्चीस परसेंट निकल रहा है। तो कोई भी चीज़ जो होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है, यानी पच्चीस परसेंट जो एक्स्ट्रा है, तो यहाँ की जो वैल्यू है ये पच्चीस परसेंट हो जाएगा, ठीक। ये मांग रहा है तो ये हो गया पच्चीस परसेंट हम लोगों का। तो अब कह रहा है कि कुल उम्मीदवार तीन हज़ार थे, तो हम लोग मान लेते हैं कि हंड्रेड परसेंट जो का मतलब होता है कितना, तीन हज़ार, ठीक। तो एक परसेंट का मतलब कितना हो जाएगा, तीन हज़ार बटे हंड्रेड हो गया, ठीक। उसी प्रकार कह रहा है कि पच्चीस परसेंट का फिर कितना वैल्यू हो जाएगा, तो तीन हज़ार बटे हंड्रेड मल्टीप्लाई पच्चीस, तो पच्चीस को डिवाइड करेंगे तो फोर से जाएगा, ठीक है। तो तीन हज़ार को फिर फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा, सेवन फिफ्टी आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो गया, बी। ये तो बहुत ईजी था। अब कह रहा है क्वेश्चन कि ए एवं बी दो समुच्चय हैं, ए में दस सदस्य हैं तथा बी में अट्ठारह सदस्य हैं, तो ए यूनियन बी बीस दिया हुआ, तो ए इंटरसेक्शन बी कितने होंगे, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्या है, एन।
ए यूनियन बी बराबर एन ए, ठीक है, plus N B minus N A intersection B. ये हम लोग स्कूल में पढ़ चुके हैं, टेंथ में, नाइन टेंथ में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो एन ए यूनियन बी दिया हुआ, तो एन ए यूनियन बी कितना दिया हुआ, बीस, ठीक। ये क्या है, एन ए है, ये क्या है, एन बी है। तो एन ए कितना, दस दिया हुआ है, एन बी जो दिया हुआ अट्ठारह दिया हुआ, और माइनस एन ए इंटरसेक्शन निकालना हम लोग, ठीक है। तो ये हुआ बीस माइनस दस माइनस अट्ठारह, सबको उठा के उधर लेके चले गए, और ये रहा minus N A intersection B. तो कितना आंसर हो गया, माइनस आठ आ गया इधर, और इधर आ गया minus N A intersection B. तो ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, तो एन इंटरसेक्शन बी कितना निकला, आठ आंसर आया, तो इसका आंसर सी हो गया। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि पैंतालीस प्रतिशत कर्मचारी जो कंपनी ए में काम करते हैं, फिर कंपनी बी में भी पैंतालीस प्रतिशत काम करते हैं, और दोनों में काम करने वालों की संख्या दस प्रतिशत है, और बीस प्रतिशत जो आबादी है काम नहीं करती। कंपनी ए में काम करने वाले कर्मचारियों की कुल संख्या क्या है? तो यहाँ पे क्या है, इसको समझना इस तरह से, कंपनी ए है पैंतालीस परसेंट काम करते हैं, कंपनी बी है इसमें भी पैंतालीस परसेंट काम करते हैं, और दोनों में काम करने वालों की संख्या दस प्रतिशत है, और बीस प्रतिशत जो है ये काम नहीं करती है, ठीक है। तो कह रहा है कर्मचारी ए में काम करने वाले की संख्या कितनी होगी, यानी इसमें काम करने वालों की संख्या कितनी होगी, ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। तो बीस परसेंट काम नहीं कर रहे हैं तो इसको हम लोग छांट लेते हैं। जैसे कि हम लोग जानते हैं कोई भी चीज़ जो होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है। इस हंड्रेड परसेंट में से बीस परसेंट जो है वो काम नहीं कर रहे हैं, तो कुल कितना हुआ, अस्सी परसेंट जो अस्सी प्रतिशत जो ये काम करने वालों की संख्या है, ठीक है, ये वर्किंग है, ठीक है, अस्सी प्रतिशत जो है ये वर्किंग है, ठीक है। तो इसी अस्सी प्रतिशत में से जो है वो कंपनी बी में काम करते हैं, इसमें माइनस अगर हम लोग पैंतालीस परसेंट घटा दें तो पता चल जाएगा कंपनी ए में काम करने वालों की संख्या क्या, ये टोटल काम करने वालों की संख्या, ये बी में काम करने वालों की संख्या। तो टोटल में कितना है, टोटल में ए प्लस बी दोनों है, हम लोग को ए निकालना है, तो अस्सी में से हम लोग बी घटा देंगे तो ए निकल जाएगा। अस्सी में से अगर हम लोग बी को घटाते हैं तो कितना निकलेगा, पैंतीस परसेंट निकलेगा। यानी ये पैंतीस परसेंट जो है एक्चुअली ये जो कंपनी में काम करते हैं, ठीक है। यहाँ से ये कॉन्सेप्ट इस तरह से भी समझ सकते हैं। दूसरा, कंपनी ए में काम करने वालों की संख्या पूछ रहा है, कंपनी ए में काम करने वालों की संख्या, तो कंपनी ए में काम करने वालों की संख्या कितनी होगी, तो यहाँ से अगर हम लोग दस परसेंट घटा देंगे, ऐसे भी समझते हैं, तो पैंतालीस माइनस दस, तो हम लोगों को पता चल जाएगा कंपनी ए में काम करने वालों की संख्या कितनी है, आराम से। यहाँ से भी दोनों तरीका है। तो हम लोगों को पता है कि टोटल चार सौ की आबादी है, तो हंड्रेड परसेंट का मतलब कितना हो गया चार सौ, तो पैंतीस परसेंट निकालना, तो पैंतीस परसेंट का मतलब हो गया चार सौ बटे चार सौ बटे हंड्रेड गुना पैंतीस। तो ये दो ज़ीरो यहाँ से दो ज़ीरो कैंसिल, पैंतीस गुना चार, पैंतीस गुना चार करेंगे तो चार पाँच बीस और बारह दो चौदह, तो आंसर कितना आ गया एक सौ चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक सौ सत्तर परिवारों के एक सर्वेक्षण में एक सौ पंद्रह कॉफ़ी पीते हैं, एक सौ दस चाय पीते हैं, एक सौ तीस दूध पीते हैं। तीन हो गया, तीन स्टेटमेंट का वेन डायग्राम। अस्सी कॉफ़ी पीते हैं, अस्सी कॉफ़ी और दूध पीते हैं, पचहत्तर कॉफ़ी और चाय पीते हैं, पंचानवे चाय और दूध पीते हैं, सत्तर जो हो तीनों पीते हैं। पता करें कितने कॉफ़ी और दूध का उपयोग करते हैं। फिर वेन डायग्राम तीन स्टेटमेंट का, तो पहला वेन डायग्राम हम लोग बना लेते हैं। ये हो गया कितना कॉफ़ी पीने की संख्या, तो कॉफ़ी इसको हम लोगों ने मान लिया, ठीक है। तो ये कितने हैं, ये एक सौ पंद्रह लोग हैं। उसके बाद एक सौ दस चाय पीने वालों की संख्या है, तो हम लोग एक सौ दस चाय पीने वालों की संख्या मान लेते हैं, इसको मान लिया टी। और एक सौ तीस दूध पीने वालों की संख्या, तो इसको मान लिया हम लोग कितना, एक सौ तीस दूध पीने वालों की संख्या, इसको मिल्क मान लिया, सिंपल। इसके अलावा पचासी कॉफ़ी और दूध दोनों पीते हैं, कॉफ़ी और दूध कह रहा था, ये वाला पोर्शन हो गया, तो पचासी कॉफ़ी और दूध दोनों पीते हैं। उसके बाद पचहत्तर कॉफ़ी और चाय दोनों पीते हैं, तो कॉफ़ी और चाय, तो ये टी हो गया, ये कॉफ़ी हो गया, कितना है ये पचहत्तर है, ये हो गया। उसके बाद पंचानवे चाय और पंचानवे चाय और दूध पीते हैं, तो यहाँ रहा चाय और यहाँ रहा दूध, कितना है पंचानवे, ये हो गया। और तीनों कितना पीते हैं सत्तर, ये हो गया सत्तर, ये हो गया तीनों का कॉमन। अब कह रहा है कितने कॉफ़ी और दूध का उपयोग करते हैं, यानी निकालना कहाँ, यहाँ कॉफ़ी निकालना है ये, और ये दूध यहाँ हो गया मिल्क, ये निकालना है, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पर आ गया कि सिर्फ कॉफ़ी और दूध कितने पीते हैं, तो कॉफ़ी और दूध पीने की संख्या ये हो जाएगी यहाँ इतना, ये जो पोर्शन है यहाँ से यहाँ तक कॉफ़ी और दूध पीने वालों की संख्या हो जाएगी। चूँकि ये पूरा का पूरा पचासी है, ठीक है, तो इस पचासी में से ये सत्तर है, इसको घटा देंगे, पचासी माइनस सत्तर कर देंगे तो हम लोगों को निकल जाएगा दूध और कॉफ़ी दोनों पीने वालों की संख्या। तो कितना निकलेगा, पचासी में से सत्तर घटा देंगे तो कितना निकलेगा, तो ये निकलेगा पंद्रह। पंद्रह जो लोग हैं दूध और कॉफ़ी दोनों पीते हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि पैंसठ प्रतिशत छात्र सामाजिक विज्ञान में उत्तीर्ण हुए, तो बना लेते हैं, ये है पैंसठ परसेंट छात्र।
सोशल साइंस में उत्तीर्ण हुए। साठ प्रतिशत छात्र इतिहास में उत्तीर्ण हुए, तो बना लेते हैं साठ प्रतिशत छात्र जो है वो हिस्ट्री में उत्तीर्ण हुए हैं। उसके बाद दोनों विषय में उत्तीर्ण होने वाले छात्रों का प्रतिशत चालीस है, तो ये क्या हो गया, चालीस हो गया। ठीक है, तो कह रहा है कुल छात्रों की संख्या क्या होगी जब नब्बे छात्र दोनों में अनुत्तीर्ण रहे हैं। नब्बे छात्र दोनों में फेल किए हैं। पैंसठ और साठ कितना हुआ, पैंसठ और साठ को अगर जोड़ते हैं तो कितना हो गया, एक सौ पच्चीस हो गया। तो एक सौ पच्चीस में से अगर हम लोग चालीस घटाते हैं, एक सौ पच्चीस हुआ, एक सौ पच्चीस में से चालीस घटाते हैं यानी पैंसठ प्लस साठ माइनस चालीस, तो एक सौ पच्चीस में से अगर चालीस घटाते हैं तो आ जाता है मेरा कितना, पचासी प्रतिशत। ठीक है, यानी पचासी प्रतिशत छात्र जो वो पास हुए हैं। चूँकि ये चालीस परसेंट कॉमन है तो कॉमन को भी छांट लिया, और टोटल साठ पैंसठ और साठ को तो जोड़ते ही हैं क्योंकि हंड्रेड परसेंट से निकालने के लिए पैंसठ और साठ को जोड़े एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस में चालीस घटाए तो आगे कितना, पचासी परसेंट। ठीक है, ये पचासी परसेंट जो छात्र तो पास हुए हैं, तो कितना परसेंट फेल हुए हैं, तो यानी इस हंड्रेड में से पचासी घटाएंगे तो फेल की संख्या निकल जाएगी। तो पंद्रह परसेंट छात्र जो हुए वो ये फेल हुए हैं, कितना ये फेल हुए हैं पंद्रह परसेंट छात्र, और पचासी प्रतिशत छात्र जो ये पास हुए हैं। ठीक, तो कह रहा है फेल होने वाले छात्र की संख्या नब्बे है, इसका मतलब पंद्रह परसेंट का मतलब हो गया नब्बे। ठीक, तो यहाँ से हम लोग काट लेते हैं पंद्रह छः नब्बे, तो एक परसेंट का मतलब हो गया कितना, छः। ठीक है, तो अगर कह रहा है कि कुल छात्रों की संख्या निकालना, तो कुल छात्र का मतलब कितना होता है, हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट का फिर मतलब क्या हो जाएगा, बहुत सिंपल है। तो अगर वन को मल्टीप्लाई किया हंड्रेड से तो छः को मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से तो कितना हो जाएगा, छः सौ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, छः सौ। तो इसका आंसर क्या हो गया, ए। बहुत इजी, बस सोच का फर्क है। इस क्वेश्चन को लेकर सोचना कैसे वो डिपेंड करता है। क्वेश्चन कह रहा है कि किसी परीक्षा में पैंतीस प्रतिशत छात्र हिंदी में फेल हुए, तो बना लेते हैं वेन डायग्राम। ये हिंदी में फेल हो फेल होने वालों की संख्या कितनी, पैंसठ परसेंट है। ठीक, उसके बाद पैंतालीस प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में फेल होते हैं, तो बना लेते हैं पैंतालीस प्रतिशत जो छात्र है वो अंग्रेजी में फेल हुए हैं, पैंतालीस प्रतिशत अंग्रेजी में फेल हुए हैं। उसके बाद बीस प्रतिशत छात्र दोनों विषय में फेल हुए हैं, तो बीस प्रतिशत छात्र दोनों विषय में यहाँ कॉमन यहाँ बीस दोनों में फेल हुए हैं। तो उन छात्रों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए जो दोनों विषय में पास हुए हैं। तो दोनों विषय में पास होने वालों के छात्रों की संख्या पूछ रहा है। ठीक है, संख्या का मतलब प्रतिशत में पूछ रहा है। तो यहाँ पर हम लोग एक चीज़ देखते हैं कि क्या पैंतीस प्रतिशत फेल हुए प्लस फिर पैंतालीस प्रतिशत भी फेल हुए हैं। ठीक है, और बीस जो कॉमन है तो कॉमन को छांटना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, तो माइनस कर दिया, तो पैंतीस और पैंतालीस हो गया अस्सी, ठीक है, और माइनस बीस तो हो गया साठ। तो कुछ कुल साठ प्रतिशत जो छात्र हैं वो फेल हो गए हैं। ठीक है, ये क्या हो गए, फेल हो गए। तो पास करने वालों की संख्या कितनी हो जाएगी, तो हंड्रेड में से साठ प्रतिशत फेल है तो चालीस परसेंट क्या हो गया, पास किए हैं, चालीस परसेंट जो लोग हैं वो पास किए हैं। ठीक है, सिंपल सा। तो आंसर कितना हो गया इसका, डी। बहुत इजी क्वेश्चन सब है, बस सोचते हैं कैसे ये डिपेंड करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, फिफ्टी परसेंट व्यक्ति चाय पीते हैं।
पैंतालीस प्रतिशत व्यक्ति कॉफ़ी पीते हैं, तो बना लेते हैं ये सिक्सटी परसेंट व्यक्ति जो है टी पीते हैं, फिफ्टी परसेंट जो है टी पीते हैं, उसके बाद फोर्टी फाइव परसेंट जो है वो क्या पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, और चालीस प्रतिशत व्यक्ति दोनों पीते हैं। ये चालीस प्रतिशत व्यक्ति जो दोनों पीते हैं। कुछ नहीं पीने वालों का प्रतिशत पूछ रहा है, तो हम निकाल लेते हैं सबसे पहले कि पीने वालों का प्रतिशत क्या है। पचास और पैंतालीस पीने वाले हैं, उसमें से चालीस कॉमन आ गया, चालीस इसी में से कॉमन तो घटा दिया, तो पचास और पैंतालीस कितना हुआ पंचानवे, ठीक है, अब माइनस चालीस, अब कितना आ गया तो पचपन आ गया। पचपन परसेंट जो लोग हैं वो पीने वालों की संख्या है, चाय और कॉफ़ी जो भी है। क्वेश्चन कह रहा है कुछ नहीं पीने वालों की संख्या, तो हंड्रेड में से अगर पचपन घटा दें, हंड्रेड में से पचपन घटा दें निकल जाए तो कितना हुआ पैंतालीस, तो आंसर कितना हो गया ए। एक ऑफिस में यदि सत्तर व्यक्ति चाय पीते हैं, साठ व्यक्ति कॉफ़ी पीते हैं, तो कितने प्रतिशत दोनों पीते हैं? तो ये बहुत आसान है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन है बयालीस परसेंट क्रिकेट, सैंतालीस परसेंट हॉकी खेलना पसंद करते हैं। यदि पंद्रह प्रतिशत दोनों खेलना पसंद करते हो और यदि कुछ भी ना खेलने वालों की संख्या अठहत्तर सौ हो तो कुल कितने खिलाड़ी हैं? ये भी बहुत ईजी है, इसका भी क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में देना है। यही क्वेश्चन का पैटर्न इसके पीछे हम लोग बना चुके हैं। किसी परीक्षा में साठ प्रतिशत बच्चे गणित में पास होते हैं, सत्तर प्रतिशत अंग्रेजी में, पचास प्रतिशत दोनों में, चालीस विद्यार्थी फेल हो गए, तो कुल विद्यार्थियों की संख्या क्या है? ये भी बहुत ईजी है, तो इसको चलिए सॉल्व कर लेते हैं। साठ परसेंट कह रहा है क्या कि मैथ्स में पास होते हैं, उसके बाद कह रहा है सत्तर प्रतिशत अंग्रेजी में पास होते हैं, पचास प्रतिशत दोनों में, तो ये दोनों में पास करने वालों की संख्या पचास प्रतिशत हो गई और चालीस विद्यार्थी फेल हो गए हैं। तो फेल हो गए तो सबसे पहले हम निकाल निकाल लेते हैं कि टोटल पास करने वालों की संख्या कितनी है। तो साठ प्लस सत्तर इतने पास करने वाले हैं, इसमें से पचास कॉमन आ गया तो और फिफ्टी घटा दिया तो एक सौ तीस आ गया। साठ और सत्तर को जोड़ने से पचास इधर आया तो कितना आ गया, दोनों को घटाएंगे तो अस्सी आ गया। तो अस्सी परसेंट जो है वो पास करने वालों की संख्या, ठीक है। तो फेल करने वालों की संख्या कितनी हो गई, तो फेल करने वालों की संख्या हो गई ट्वेंटी परसेंट। हंड्रेड में से अस्सी घटाएंगे तो ट्वेंटी, यानी ये फेल करने वालों की संख्या है। तो अब कह रहा है कि चालीस विद्यार्थी फेल हो गए, तो यानी कि ट्वेंटी परसेंट जो विद्यार्थी वो फेल हो गए तो बराबर कितने के हो गए, चालीस के हो गए। तो अब कह रहा है कुल विद्यार्थी, तो कुल विद्यार्थी का मतलब हंड्रेड परसेंट। तो अगर ट्वेंटी में से फाइव मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से चालीस मल्टीप्लाई करेंगे पाँच से, क्योंकि बीस पर से हंड्रेड, फाइव से मल्टीप्लाई करें हंड्रेड, तो इधर यहाँ फाइव से मल्टीप्लाई करें तो कितना हो गया, टू हंड्रेड हो गया।
तो आंसर कितना हो गया इसका? डी। बहुत ईजी है। बीपीएससी के पैटर्न के अनुसार इसी तरह का क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा जाता है। दोस्तों आज के वीडियो में इतना था। Thank you for watching.
दोस्तों आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दिया करें ताकि वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे। जो लोग इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड होने पर आपको समय पे नोटिफिकेशन मिल सके। फ्रेंड, वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करके जरूर बताएं।